Hello guys, welcome my channel Correct Guru. आज मैं आपको Electricity के बारे में बताने वाला हूँ। Electricity साइंस का कंसेप्ट है। ऑलरेडी हमने दो क्लासेस डिस्कस कर ली है और ये जितनी भी क्लासेस चल रही है वो NVS laboratory attendant exam से रिलेटेड चल रही है। तो आज हम आपके साथ थर्ड क्लासेस डिस्कस करेंगे। तो थर्ड क्लासेस में हम Electricity के कंसेप्ट की डिटेल पढ़ेंगे, इसके एमसीक्यू पढ़ेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? पहला क्वेश्चन है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का मात्रक होता है Ampere. Electric current का SI unit क्या है? Ampere होता है। आपको पता होना चाहिए electric current का SI unit Ampere होता है। SI unit होती है इंटरनेशनल यूनिट, जिसको स्टैंडर्ड लेवल पे मापते हैं, स्टैंडर्ड यूनिट होती है। अब मैं आपको इसके अलावा तीन ऑप्शन और हैं, उनके बारे में बता देता हूँ। विद्युत धारा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक तो Ampere है। वाट किसकी यूनिट होती है? वाट होती है पावर की यूनिट होती है। किसकी यूनिट होती है? शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? वाट होता है। और ये दूसरा क्या है इसमें? Volt है। Volt क्या है? Volt किसकी यूनिट होती है? विभवांतर। विभवांतर की यूनिट क्या होती है? Volt होती है। विभवांतर को अंग्रेजी में electric potential कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Electric potential. नेक्स्ट क्या है? Ohm. Ohm किसकी यूनिट होती है? Ohm होती है प्रतिरोध की यूनिट। किसकी यूनिट होती है? प्रतिरोध। अंग्रेजी में होता है Resistance. Resistance की ऐसा यूनिट होती है Ohm. इसका सिंबल होता है ये ऐसे करके, ऑक्टोपस जैसा होता है। तो ये विद्युत धारा का SI मात्रक क्या होता है? Ampere. ये क्वेश्चन अलग तरीके से भी बन सकता है। भी विद्युत धारा को किस उपकरण से मापा जाता है? Electric current को किस उपकरण से मापा जाता है? तो इसका आंसर होगा किस डिवाइस से मापा जाता है? Ammeter डिवाइस से electric current मापा जाता है। और Ammeter क्या शो करेगा? Ampere शो करेगा। क्या शो करेगा? Ampere शो करेगा। आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन की मैंने डिटेल बता दी है। अभी आप देखिए, भी घर में दो प्रकार के सर्किट होते हैं, परिपथ होते हैं। एक पाँच Ampere का होता है, एक पंद्रह Ampere का होता है। पाँच Ampere वाले में लो चीज़ें चलती है, लो वोल्टेज वाली, और पंद्रह Ampere वाले में high voltage, fridge, heater, press, विद्युत प्रेस, ये सभी है ना पंद्रह Ampere में चलती है, और पाँच Ampere में बल्ब, ट्यूबलाइट जलते हैं। तो दो प्रकार के सर्किट परिपथ होते हैं घर में। तो ये विद्युत धारा से रिलेटेड मैंने आपको पहला क्वेश्चन करवाया है, जो एक Physics का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये Electricity है वो Physics का कंसेप्ट है, आपको मैं बता देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अर्धचालक नहीं है? अर्धचालक क्या नहीं है? Semiconductor की बात कर रहा है अभी ये। Semiconductor क्या नहीं है? तो silicon Semiconductor आपको पता होना चाहिए। silicon का सिंबल होता है एस आई, सिंबल मतलब प्रतीक होता है। Germanium का होता है जेड आर, Germanium का क्या होता है? जेड आर। और पारा, पारा का क्या होता है? एच जी। पारा का क्या होता है? H G, mercury. Z R नहीं होता अभी, इसका जी ई होता है, जी ई होता है, सॉरी जी ई होता है, जेड आर नहीं होता। पारा का क्या होता है? एच जी। तो इसमें कौन सा है जो Semiconductor नहीं है, मतलब अर्धचालक नहीं है? इसका आंसर क्या आना चाहिए? पारा आएगा। पारा है वो अर्धचालक नहीं है, क्योंकि पारा की एक धातु है। पारा क्या है? एक धातु है। धातु क्या होती है? अंग्रेजी में मेटल कहते हैं। और यह क्या है? द्रव धातु है, लिक्विड है पारा। और सारी ठोस धातु है, लेकिन यह लिक्विड, लिक्विड मेटल है पारा। और पारा का सिंबल मैंने आपको बता दिया एच जी। पारा किस में यूज होता है? थर्मोमीटर में। किस में यूज होता है? थर्मोमीटर में, ट्यूबलाइट में, इन सब में पारा डाला जाता है। अब आप सोचोगे पारा को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? आपको पता होना चाहिए पारा को अंग्रेजी में मरकरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मरकरी।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये अच्छा लगा आपको क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? जितने भी क्वेश्चन है वो Electricity से संबंधित है। विद्युत प्रतिरोध अभी मैंने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था Resistance के बारे में, इलेक्ट्रिक Resistance, विद्युत प्रतिरोध बताया था ना आपको, Ohm. क्या SI unit होता है? Ohm. Ohm का सिंबल ऑक्टोपस जैसा, अभी ऊपर डिस्कस किया था मैंने। तो इसमें Ampere आ चुका है, Volt भी आ चुका है, Watt भी आ चुका है। पहले वाले क्वेश्चन में मैंने सब चीज़ें डिस्कस कर दी थी। ये जितने Electricity के क्वेश्चन है वो हमारे Correct Guru चैनल पे बताए जा रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और दो वीडियो अगर आपको और देखनी है, हम पूरा NVS laboratory attendant exam के साइंस के क्वेश्चन पढ़ेंगे। साठ नंबर हमें लेनी है साइंस में, और ये Correct Guru चैनल पे ये चीज़ें बताई जा रही है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें, लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Volt Ampere, Volt बटे Ampere क्या प्रदर्शित करता है? Volt बाई Ampere, जैसे Volt बटे Ampere ये ऐसे होगा ना, तो वी बटे आई क्या होता है? आर होता है। याद रखना, ये दसवीं क्लास में पढ़ा है हमने। तो V बटे आई बराबर आर होता है, आपको याद रखना चाहिए। V, V क्या होता है? Volt होता है। आई क्या होता है? Current होता है। V क्या होता है? Volt होता है। आई क्या होता है? Current होता है। V Volt Potential एक ही बात है। आई होता है Current और आर होता है Resistance. क्या होता है? आर होता है Resistance, प्रतिरोध। तो V by I, V by I is equal to R, V upon I बराबर आर हो गया। ठीक है, इसका आर का Resistance का यूनिट क्या हो गया? Ohm आ गया। और इसको बोलते हैं Ohms law. क्या बोलते हैं इसको? Ohms law. याद रखना, Ohm का नियम। Ohms law क्या होता है? ये होता है, ये मैंने अभी बताया था ना, Ohms law क्या होता है? V अपॉन आई बराबर R is equal to R हो जाएगा। ठीक है, ये इसका आंसर होगा। और ये Ohms law होता है, V विभवांतर, विभवांतर की यूनिट क्या होती है? Volt. I current, electric current की यूनिट क्या होती है? Ampere. और Resistance की यूनिट क्या होती है? Ohm. तो आपको पता चल गया ना अभी तो, अभी तो कंफर्म हो गया ये, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छी तरह से नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आवेश का SI मात्रक क्या होता है? आवेश का SI मात्रक होता है, आवेश को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Charge बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Charge. Charge होते हैं दो प्रकार के, धनात्मक और ऋणात्मक, पॉजिटिव Charge और नेगेटिव Charge. तो आवेश की यूनिट क्या होगी? कुलाम्स। क्या होगी? कुलाम्स। एक आपने क्वेश्चन भी पढ़ा होगा, Coulomb का नियम, Coulomb का नियम, Coulombs law. तो आवेश की SI unit क्या होगी? Coulomb हो गई। अच्छी तरह क्लियर हो गया। Volt आ चुका है, Ohm आ चुका है, Joule नहीं आया। तो Joule किसकी यूनिट होती है? कार्य की, वर्क की, ऊर्जा की। काम और ऊर्जा की यूनिट क्या होती है? Joule होती है। याद रखना आपको, हमेशा याद रखना, काम और ऊर्जा की यूनिट क्या होती है? Joule होती है। एक और भी होता है ऊष्मा, हीट। इन तीनों की यूनिट होती है Joule. और Joule को किससे नोट करते हैं? जे से। और Coulomb किसकी यूनिट है? आवेश की, SI unit होती है, स्टैंडर्ड यूनिट बोलते हैं। आसान है। एक, दो और तीन Ohm के तीन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, एक, दो, तीन Ohm के तीन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, मतलब एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, ये तीन Resistance हो गए, इनको श्रेणी क्रम में जोड़ोगे तो टोटल कितना आएगा? छः आएगा। आंसर क्या आ गया? छः Ohm. बस आसान है, बहुत आसान है। ऐसे क्वेश्चन आएंगे, एक Resistance हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, R one, R two, R three, total कितना आ गया? छः Ohm उत्तर आ गया इसका। छः Ohm इसका आंसर आ गया। श्रेणी क्रम series में जोड़ेंगे, बस यही आंसर है। तो Resistance in series.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विभवांतर का एसआई मात्रक आया था ना अभी क्वेश्चन, थोड़ी देर पहले आ गया था। अगर आपको पहले वाले क्वेश्चन अच्छी तरह आपने पढ़ लिए तो ये वीडियो आपको, ये क्लासेज आपको आसान लगेगा बहुत ज़्यादा। तो विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? Volt होता है। विभवांतर का एसआई मात्रक होता है Volt. विभवांतर को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Electric potential. अब Volt की बात आ गई तो चलो बताते हैं, घरों में कितने Volt की बिजली आती है? 220 Volt की। घरों में कितने Volt की बिजली आती है? 220 Volt की। और कारखानों में कितने Volt की बिजली आती है? 440 Volt की। याद रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। घरों में 220 Volt की बिजली और कारखानों में बड़ी बड़ी जो फैक्ट्री है उनमें 440 Volt की बिजली आती है। तो Ampere, Watt, Joule ये सभी हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक किलोवाट घंटा का व्यवहारिक मात्रक क्या है? आपने देखा होगा के डब्ल्यू एच, सुना होगा शायद, देखा भी होगा। एक किलोवाट घंटा, जब इलेक्ट्रिक मीटर चलता है ना, जो बिजली का मीटर होता है, उसमें उसको बोलते हैं एक यूनिट। क्या बोलते हैं? किलोवाट आवर, किलोवाट घंटा। क्लियर हो गया ना? एक के डब्ल्यू एच एक यूनिट के बराबर होता है। बोलते हैं ना कितने यूनिट आ गई, जब हमारे घर में बिजली का बिल आता है तो तब बोलते हैं कितने यूनिट आया है। तो कितने यूनिट, जैसे यूनिट आएगी तो उस हिसाब से ये बिल आएगा। तो यूनिट का मतलब होता है किलोवाट प्रति घंटा खर्च हो रही है बिजली। Watt घंटा, Joule घंटा, ये अलग चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Ohm का नियम क्या है? Ohm, Ohm का नियम क्या है? Ohm का नियम अभी मैंने बताया था ऊपर, आपने देखा भी होगा, V is equal to I R. Ohm का नियम क्या हो जाएगा? V is equal to I R. और मैंने क्या लिखा था? R is equal to V T I. Multiply divide ऐसे करोगे ना तो ये आसान हो जाएगा। Ohm का नियम बहुत आसान है, आपको याद रख लेना है अच्छी तरह से। Tungsten निम्नलिखित में किस ताप पर पिघलता है? Tungsten क्या चीज़ है अभी? Tungsten है, क्या चीज़ है Tungsten? Tungsten है वो क्या चीज़ है? वो है विद्युत बल्ब का तंतु Tungsten धातु का बना होता है। Tungsten को किससे नोट करते हैं? Tungsten का सिंबल क्या होता है? डब्ल्यू। कई ये सोचते हैं टी होता है, गलत है अभी, बिल्कुल गलत है, ऐसे मत करके आना। तो Tungsten का सिंबल क्या होगा? Tungsten का प्रतीक होगा डब्ल्यू। Tungsten में किस ताप पर पिघलता है Tungsten? 3500 डिग्री सेल्सियस पर पिघलता है। विद्युत बल्ब के अंदर जो एक तार होता है वो किसका बना होता है? Electric bulb के अंदर वो Tungsten धातु का बना होता है। और उस वो कितने डिग्री टेम्परेचर पे पिघल जाएगा? गल जाएगा, पिघल जाएगा, 3500 डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा। अब आप बल्ब की बात कर रहे हो तो चलो बल्ब के बारे में बताता हूँ। किसने बनाया था बल्ब? एडिसन ने। एडिसन वैज्ञानिक ने बल्ब का आविष्कार किया था। विद्युत बल्ब का आविष्कार थॉमस एल्वा एडिसन, पूरा नाम है इसका थॉमस एल्वा एडिसन, वैसे इसको एडिसन ही कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत बल्ब का तंतु आ गया ना आंसर। अभी नया क्वेश्चन इसका ऊपर वाले का, विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? Tungsten धातु का। किससे नोट करते हैं? डब्ल्यू से। कितने डिग्री टेम्परेचर पे पिघलेगा? 3500 डिग्री सेल्सियस। आसान है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है भाई। और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं। लोहा का सिंबल क्या है? एफ ई। लोहा को क्या होता है? एफ ई होता है। Tungsten का डब्ल्यू, तांबा का सी you copper, और सोना, सोना रह गया, सोना का क्या होगा? ए यू. याद रखना ये सब। अगर आपको सोना बता दिया तो चलो सिल्वर भी, चांदी भी बता देता हूँ, उसका होता है ए जी। क्या होता है? ए जी। तो ये सब सिंबल भी आपको याद रखने हैं, इसके लिए भी हम रिलेटेड अच्छा कंसेप्ट लेकर आएंगे। अभी हम आपको बेसिक करवा रहे हैं, आपको अच्छी तरह समझ में भी आ रहा है और बेसिक ही एग्जाम में आता है।
ऊर्जा का SI मात्रक क्या होता है? आसान क्वेश्चन है। ऊर्जा का SI मात्रक अभी ऊपर मैंने डिस्कस किया था, Joule होता है। काम, ऊर्जा और उष्मा तीनों ही क्वांटिटी की यूनिट होती है Joule. कैलोरी, कैलोरी ऊर्जा की यूनिट होती है, याद रखना। ताप, ताप टेम्परेचर, इसको कुछ नहीं बोलते। तो ये जितने क्वेश्चन है वो किस पे बताए जा रहे हैं? Correct Guru चैनल पे बताए जा रहे हैं। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? कौन विद्युत का सुचालक है जिसमें बिजली गुजर जाए? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट में बिजली गुजर जाएगी और सारे क्या हैं? नॉन मेटल हैं। ग्रेफाइट किसका अपर रूप है? एलोट्रोप है कार्बन का। किसका एलोट्रोप है? कार्बन का ग्रेफाइट एलोट्रोप है, याद रखना। कार्बन का अपर रूप है ग्रेफाइट। कितने अपर रूप हैं कार्बन के? तीन अपर रूप होते हैं कार्बन के रूप, छोटे छोटे रूप। कितने हैं? तीन, ईरा, ग्रेफाइट और फुलरिन। ईरा, ग्रेफाइट और फुलरिन। ईरे में बिजली नहीं गुजर सकती, ग्रेफाइट में गुजर सकती है और फुलरिन में गुजर भी सकती है और नहीं भी गुजर सकती बिजली। Electricity की बात कर रहे हैं, बिजली की सोच रहे हैं आप। तो ग्रेफाइट क्या होता है? पेंसिल का सिक्का, याद रख सकते हो। पेंसिल का सिक्का किसका बना होता है? याद रख लेना, पेंसिल का सिक्का ग्रेफाइट का बना होता है। चलो इसके अलावा तीन ऑप्शन और है, वो भी बता देता हूँ। सल्फर का सिंबल क्या होता है? एस। नॉन मेटल है, अधातु है, बिजली नहीं गुजरती। प्लास्टिक, ये तो आपको नॉर्मल पता ही है। आयोडीन, आयोडीन का क्या होता है? आई होता है, याद रखना। ये सब सब नॉन मेटल है, सिर्फ ग्रेफाइट में बिजली गुजरेगी। विद्युत का सुचालक, सुचालक का मतलब होता है बिजली गुजरना। इतना डिटेल बता रहा हूँ अभी, अब भी समझ में ना आए तो फिर तो आपका बेसिक बिल्कुल ही कमजोर है। कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? विद्युत शक्ति को निरूपित कौन करता है विद्युत पथ में? जो बिज घर में बिजली आती है ना, वो, वो पावर को ये नोट करता है। पावर को नोट करने का फार्मूला है आई स्क्वायर आर। क्या बोलते हैं? आई स्क्वायर आर। आई क्या होता है? Current. आई क्या होता है? Electric current, विद्युत धारा, इसका स्क्वायर। और आर क्या होता है? Resistance, प्रतिरोध। ये फार्मूला याद रखना, आपको एग्जाम में पक्का आएगा। तो ये क्वेश्चन थे Electricity से रिलेटेड, विद्युत का पूरा कंसेप्ट हमने डिस्कस कर लिया। टेंथ क्लास के Physics का कंसेप्ट था ये, और यही एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में, आपने देखा भी होगा। तो ये lab attendant exam NVS के लिए थर्ड क्लास थी। उम्मीद आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करें। और, और भी अगर आपको वीडियो देखनी है, और भी क्लासेस देखनी है कंप्यूटर की, जनरल अवेयरनेस की, या और भी जी के हिस्ट्री, या आपको जो भी कुछ देखना है, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देखें। Thank you. उम्मीद आपको वीडियो अच्छा लगा होगा।